Hello guys, welcome back to the channel. और जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था सी एस आर एफ के बारे में, Cross Site Request Forgery, और मैंने वहाँ पे उस वीडियो के एंड में आपको बताया था कि इसी से रिलेटेड एक अटैक होता है css, या फिर उसे हम xss भी प्रोनाउंस करते हैं, Cross Site Scripting. और यहाँ पे जो हमारा Cross Site Scripting है इसको हम xss क्यों बोलते हैं, because cross, cross का सिंबल होता है हमारा एक्स, इसी वजह से इसको हम जो है xss के नाम से भी जो है बहुत जगह देखते हैं या फिर एब्रीवेट करते हैं। बट जो इसका एक्चुअल नेम होता है वो होता है हमारा Cross Site Scripting. So let's start with the definition कि Cross Site Scripting आपकी होती क्या है। तो Cross Site Scripting जो है, जिसको हम xss भी कहते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ये बेसिकली आपकी वेब सिक्योरिटी की एक वल्नरेबिलिटी है जो कि हैकर को अलाउ करती है कि वो कॉम्प्रोमाइज़ कर सके वेबसाइट के साथ। Because हम इंटरनेट के साथ जो भी इंटरेक्शन करते हैं वो बेसिकली या फिर मेजरली हम करते हैं वेबसाइट्स के साथ। Because अगर हमें कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो हम इंटरनेट पे कुछ भी आइटम सर्च करते हैं तो उसका जो हमें एग्जैक्ट रिजल्ट है वो हमें या तो किसी वेबसाइट पे मिल रहा होता है या तो किसी टेक्स्ट फॉर्म में मिल रहा होता है। तो मेजरली हम वेबसाइट्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो css जो है Cross Site Scripting, ये बेसिकली एक वेब सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है जो कि अटैकर को अलाउ करती है कि जो भी हम वेबसाइट्स के साथ इंटरेक्शंस कर रहे हैं उसके अंदर जो है वो वल्नरेबल एप्लीकेशन को, मीन्स ऐसी एप्लीकेशन, ऐसी वेबसाइट जिसके अंदर वल्नरेबिलिटी है, मीन्स अटैक होने के चांसेस पॉसिबल है, उसके अंदर जो है हैकर अटैक करता है और उसकी साइट के कुछ कोड में जो है वो चेंजेस करता है, जिसकी वजह से जो है वो यूज़र का डेटा स्टील कर सकता है या फिर यूज़र के अकाउंट के साथ जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। ये जो है एक brief overview Cross Site Scripting का, जिसको मैं आपको इसी वीडियो के अंदर इस एग्जांपल की हेल्प से इस तरीके से एक्सप्लेन करूँगा कि आप बहुत अच्छी तरीके से समझ जाएंगे कि Cross Site Scripting का जो वर्किंग प्रोसेस है वो किस तरीके से होता है। तो बेसिक इसका मीनिंग है कि बेसिकली ये हैकर को अलाउ करता है या फिर एक तरीके से परमिशंस प्रोवाइड करता है कि वो same origin policy, origin policy मैंने आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर भी बताया था कि उसी वेबसाइट के अंदर रह के वो कुछ ऐसे चेंजेस कर देगा वेबसाइट में कि आपका जो है डेटा स्टील हो जाएगा और आप कुछ ऐसे एक्शंस परफॉर्म कर देंगे जो कि आप इंटेंशनली नहीं करना चाहते। तो इस तरीके से जो है वो विदाउट डिफरेंट वेबसाइट का यूज़ करते हुए जो है एक ही वेबसाइट से आपके डेटा को स्टील कर सकता है या फिर आपके अकाउंट को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। और इसका जो मेन टारगेट होता है वो होता है हमारा विक्टिम यूज़र। जो भी यूज़र किसी वेबसाइट पे, स्पेशली वल्नरेबल वेबसाइट के अंदर अगर वो विजिट कर रहा है तो उसके अंदर से मेजरली जो जो वो एक्शंस कर सकता है उस वेबसाइट पे। सपोज कुछ एक्शंस को अगर मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूँ तो सपोज एक वेबसाइट है जो कि क्वेश्चन आंसर्स के आंसर प्रोवाइड करती है, जस्ट लाइक कोरा। वहाँ पे वो क्या करता है कि यूज़र जो है ऑलवेज जब भी वो उस वेबसाइट पे विजिट करेगा सबसे पहले वो अपना अकाउंट लॉगिन करेगा, तो लॉगिन का जो भी कोड होगा, जो भी उसके H T M L code, JavaScript code या फिर वेब पेज के कोड होंगे, वहाँ पे जो है हैकर अपनी साइट scripting कुछ ऐसे स्क्रिप्ट्स वहाँ पे मेंशन कर सकता है जिससे उसके लॉगिन क्रेडेंशियल स्टील हो जाए, या फिर उसके बाद उसके अंदर कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जिसका वो आंसर जो है येस नो की फॉर्म में, बटन्स की फॉर्म में प्रोवाइड करेगा यूज़र। तो वहाँ पे जो है येस नो के बटन पे एग्जैक्टली येस नो का प्रोसेस ना एग्जीक्यूट होकर उसकी इन्फॉर्मेशन स्टील हो रही हो, उस तरीके का प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रहा हो। तो इस तरीके से मेजरली Cross Site Scripting क्या करता है, आपकी वेबसाइट, साइट scripting का मीनिंग है आपकी वेबसाइट के अंदर कुछ कोड्स होते हैं जैसे कि जावा scripting के या फिर एच टी एम एल के, उन कोड को जो है वो मॉडिफाई कर देता है और आपका डेटा जो है वो वहाँ से स्टील करता है। और ऐसा करने के बाद जो है अटैकर के पास जो है पॉसिबल है कि फुल कंट्रोल जो है यूज़र के वेबसाइट का वो उसको मिल जाए और उसकी जो एप्लीकेशंस है या फिर उस वेबसाइट की जो एप्लीकेशन है या डेटा है वो फुल्ली फंक्शनली जो है वो वर्क ना करे, जिसे हम बोलते हैं हमारी वेबसाइट स्लो हो गई। अब वेबसाइट स्लो होने का मीनिंग क्या है कि एग्जैक्टली हमारा इंटरनेट प्रॉपरली वर्क कर रहा है, हमारा सिस्टम न्यू है, सब कुछ न्यू है, बट एक्चुअल में क्या कर रहा है, वेबसाइट इतनी हैंग कर रही है, इतनी स्लो चल रही है कि आप कोई भी एक्शंस ईजिली परफॉर्म नहीं कर पा रहे। बट बिहाइंड द सीन्स क्या होता है, वो आपके एक्शंस इसलिए परफॉर्म नहीं हो पाते बिकॉज अटैकर जो है आपकी साइट के अंदर जो है scripting कर देता है और आपके एक्शंस वो परफॉर्म कर रहा होता है। और एक टाइम पे अगर दो एक्शंस परफॉर्म होंगे एक वेबसाइट से एक यूज़र आईडी के थ्रू, तो इस वजह से जो है वो वेबसाइट लैग करती है और उसकी लेटेंसी जो है हाई होती है। तो यहाँ पे भी आप एक रेड कलर का पॉइंटर देख पा रहे होंगे जो कि मैं अभी मूव कर रहा हूँ टॉप में, उसी की हेल्प से जो है मैं आपको समझाऊंगा कि इसका कंप्लीट फ्लो प्रोसेस जो है कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले जो ब्लू कलर का विक्टिम पर्सन है वो एक रिक्वेस्ट जनरेट करता है सर्वर को टू फाइंड समथिंग डेटा और टू फाइंड सम इंफॉर्मेशन। तो वो कुछ इन्फॉर्मेशन फाइंड आउट करने के लिए सर्वर पे रिक्वेस्ट जनरेट करता है। अब जैसे उसने रिक्वेस्ट जनरेट की वो पहुंच जाएगी मेरी सर्वर के पास। अब यहाँ पे जो है हैकर अपना काम करता है या फिर अटैकर अपना काम करता है। अब सर्वर जो है वो सबके लिए तो ओपन होता नहीं है, बट अटैकर जो है किसी तरीके से अपना मैलिशियस कोड जो है, अपनी मैलिशियस स्क्रिप्ट जो है वो इंजेक्ट कर देता है हमारे वल्नरेबल वेब पेज पे जो कि सर्वर के अंदर लोड होता है। और उस वेब पेज के अंदर जहाँ पे वल्नरेबिलिटी अवेलेबल है वहाँ पे अटैकर अपना कोड को इंसर्ट कर देगा, इंजेक्ट कर देगा। और जब हमने रिक्वेस्ट की थी सर्वर से और वही पेज जो है जब हमारा रिस्पॉन्ड करेगा H T T P respond method के हेल्प से, तो वो किस तरीके से जाएगा। अब ये जो पेज हमारा यूज़र को मिलना चाहिए वो एग्जैक्ट पेज नहीं मिलेगा, मॉडिफाइड या फिर अटैक्ड पेज मिलेगा, जहाँ पे अब यूज़र की इन्फॉर्मेशन, विक्टिम की इन्फॉर्मेशन जो है स्टील होने के चांसेस है या उसके अकाउंट के कॉम्प्रोमाइजेस होने के चांसेस है। अब जैसे ये रिटर्न होगा यूज़र को, तो यूज़र को अब क्या मिलेगा, मैलिशियस स्क्रिप्ट मिलेगी जो कि ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो रही होगी और हैकर को जो है कॉल बैक कर रही होगी। कॉल बैक करने का मीनिंग है कि वो हैकर को एक्नॉलेज कर रही होगी कि यूज़र ने ये ये टास्क परफॉर्म किया, ये ये बटन यहाँ पे क्लिक किए इस पेज के अंदर, या फिर इस तरीके से आपने जो भी एक्टिविटी परफॉर्म की वो वहाँ पे अटैकर को पता चलती रहेगी। और राइट में जो है एक डेटाबेस का ऑप्शन है कि अटैकर जो है आपका डेटाबेस से भी जो है आपकी इन्फॉर्मेशन को मॉडिफाई कर सकता है या फिर स्टील कर सकता है, बिकॉज आपने जब H T T P request send की थी तो आपने वहाँ पे अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स को सेंड किया था। तो ये जो है इसका वर्किंग प्रोसेस होता है। अब xss वर्क कैसे करता है, Cross Site Scripting की वर्किंग मैंने जस्ट अभी आपको बताई कि अटैकर जो है अपना मैलिशियस कोड जो है वो इंजेक्ट कर देता है सर्वर पे या फिर वल्नरेबल वेब पेज पे। सेम चीज़ जो है यहाँ पे हमने मेंशन कर रखी है कि cross site scripting works by manipulating a vulnerable website so that it returns malicious JavaScript to user. कि मैलिशियस जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट क्या होता है, ये एक स्क्रिप्टिंग हमारी लैंग्वेज होती है जो कि क्या करती है, हमारे जो भी वेब पेजेस हैं उनको रन करने में हेल्प करती है। तो अटैकर जो होता है अपना मैलिशियस कोड जो है जावास्क्रिप्ट का वो वल्नरेबल वेब पेज पे जो है इंसर्ट कर देता है, इंजेक्ट कर देता है, जिसकी हेल्प से वो यूज़र का या फिर यूज़र एंड पे जो है अपनी एप्लीकेशंस को परफॉर्म कर सकता है और अपने डेटा को स्टील कर सकता है। और जब ये हमारा मैलिशियस कोड जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा विक्टिम्स के ब्राउज़र के अंदर, तो अटैकर के पास जो है हमारा फुल कंट्रोल होगा हमारे अकाउंट का, जिससे वो जो है हमारे अकाउंट के एक्शंस को जो है फुल्ली कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है और जो करना चाहे वो कर सकता है। तो इस तरीके से हमारे XSS that is cross site scripting का वर्किंग प्रोसेस जो है वो वर्क करता है, जो कि मैंने आपको इस एग्जांपल की हेल्प से अच्छे से एक्सप्लेन किया। अब यहाँ पे बेसिकली हमारे तीन टाइप के xss attack है, that is cross site scripting attack, जिसके अंदर पहला आता है हमारा रिफ्लेक्टेड xss। रिफ्लेक्टेड xss का मीनिंग है कि जहाँ पे जो हमारी मैलिशियस स्क्रिप्ट है वो HTTP रिक्वेस्ट की फॉर्म से आ रही हो, कि सपोज जब हमने कोई HTTP रिक्वेस्ट जनरेट की तो उसके रिफ्लेक्शन में जो है, उसके आउटपुट में जो है अगर हमें Cross Site Scripting का अटैक फील होता है या फिर प्रोवाइडेड होता है बाय द अटैकर, तो वहाँ पे उस अटैक को बोलेंगे हम रिफ्लेक्टेड Cross Site Scripting, जो कि हमने यहाँ पे इस एग्जाम्पल के अंदर भी देखा। Second, stored cross site scripting attack, जहाँ पे जो हमारी मैलिशियस स्क्रिप्ट है वो हमारी आएगी वेबसाइट के डेटाबेस से, जो कि मैंने अभी आपको इस एग्जाम्पल के अंदर दिखाया था कि राइट साइड का जो भी प्रोसेस है ये हमारा डेटाबेस के अटैक वाला प्रोसेस है। और थर्ड आता है इसके अंदर हमारा डोम बेस्ड। डोम बेस्ड का मतलब होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, जो कि मैंने हमारी प्रीवियस वीडियो के अंदर डिस्कस किया था। इसके अंदर क्या होगा, जो हमारी वल्नरेबिलिटी है वो क्लाइंट साइड में एग्जिस्ट करती है रेदर देन सर्वर साइड। अब आपने देखा होगा इस एग्जांपल के अंदर यहाँ पे जो है हमने सर्वर साइड की हेल्प से जो है हमने अटैक को ऑब्जर्व किया था, बट कुछ कोड्स ऐसे भी होते हैं जो कि डायरेक्टली विक्टिम के साइड से भी जो है एग्जीक्यूट होते हैं, जो कि हैकर्स इजीली एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसीलिए जो ऐसे हम बोलते हैं document object model based XSS that is cross site scripting, जिसके अंदर क्लाइंट साइड पे जो है हमारा अटैक होता है rather than server side code.
तो ये जो है पूरा वर्किंग प्रोसेस था हमारा Cross Site Scripting का, जिसके अंदर हमने एक एग्जांपल की हेल्प से समझा कि किस तरीके से एग्जैक्टली जब अटैकर किसी अटैक को क्रिएट करता है तो वो C S S cross site scripting attack को किस तरीके से परफॉर्म कर सकता है। और कुछ इसके हमने जो है टाइप पढ़े, मेजरली तीन टाइप हमने पढ़े, reflected cross site scripting, stored cross site scripting and at last DOM, that is document object model based cross site scripting. Thank you.